ये से रूप जी बात करेंगा सोयबीन की तो सोयबीन में हमने काफी शांदार तेजी आते देखी है तेजी के बात उपरी सतर से प्रॉफिट बॉकिंग भी बनते देखी है और बारी बारी से फसले भी खराब होती देखी है ऐसे में आपको क्या लगता है जिस हसाब से हमने सोयबीन में अर्शर सो के बाद 3300 तक लेवल्स जाते वे देखे हैं फिर वहां से एक खरिदारी बनी जो की हफ़ते के आखरी कारवार दिन पैसर सो तक गई थी और वही टेडिंग हम देख रहे हैं आज भी कंटीनिव है पैसर सो के लेवल्स पर सोयबीन आज ट्रेड करती नजर आ रही है आपको क्या लगता है अब सोयबीन में यहां से क्या लेवल्स रहेंगे मंदी रहेगी तेजी रहेगी क्या सर्थ देखने को मिलेगा देखें सोयबीन में रुजान तो पॉजिटीव ही बनता हुआ दिखाई दे रहा है एक बार उमीद है कि जन्वरी वाइदा साथ हजार तक तो जच हो सकता है जिस हिसाब चेस में रेली आई है निशलेस तरव पर बाउंस पैक देखने को मिला है और अभी देखो एक्सपाइरी की वज़े से थोड़ा सा मार्केट नीचे जा सकता है जन्वरी वाइदा 4-3-3-80 तक लोड़ा सकता है लेकिन ओवरॉल ट्रेंड पॉजिटीव है एक्सपेक्टिड है कि 8-600 से लेकर 7-800 जन्वरी वाइदा में देखने को मिल सकता है जम्मू कश्मीर से कन्या कुमारी था एहमदाबाद से अगर तला तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान